अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel Sadiya easy recipe. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़े का एक केक बिस्किट का रेसिपी लेके आई हूँ। इसको आप लोग केक भी कह सकते हैं और बिस्किट भी कह सकते हैं। देख सकते हैं कितना ज़्यादा नरम है और कितना ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट, ऊपर से क्रंची है, अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। जिन लोगों को बेकिंग में प्रॉब्लम होते हैं वो लोग ये फ्राई केक ज़रूर बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करना नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर एक कप मैं चीनी ले रही हूँ। मेजरिंग कप का जो है, जिस कप से आप लोग मैदा नापेंगे उस कप का आधा कप है। आधा कप चीनी और थोड़ा सा एक पिंच नमक लेना है और उसके साथ डाल देना है आप लोगों को एक अंडा। मैं एक अंडे की केक बना रही हूँ। आप लोग ज़्यादा क्वांटिटी बनाना चाहते हैं तो ज़रूर से ज़्यादा क्वांटिटी भी बना सकते हैं। चलिए अंडे को तोड़ देते हैं और तोड़ के इसके अंदर डाल के मिक्सी में चला लेते हैं बहुत ही अच्छी तरह से। अब इस पर रिफाइंड ऑयल डाल दे देती हूँ करीबन बड़े चार चम्मच, चाय का चम्मच जो रहता है उस चम्मच से चार चम्मच। देख सकते हैं मिक्सी में मैंने पीस लिया है। अभी जो है इसका पेस्ट जितना भी है वो सबको मैं एक बाउल में अलग से ट्रांसफ़र कर लूँगी। देख सकते हैं ये जो है बाउल में ट्रांसफ़र हो चुका है। अब कुछ ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें डालना है तो चलिए दिखा देते हैं क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले जो है मैं इसमें डाल दूँगी एसेंस। यहाँ पर जो है मैं पाइनएप्पल एसेंस डाल रही हूँ। आप लोगों को अगर वैनिला एसेंस डालना है तो ज़रूर डाल सकते हैं, नहीं तो आप लोग इलायची की पाउडर या फिर दालचीनी का पाउडर कोई भी आप लोग फ्लेवर इसमें ज़रूर डाल सकते हैं, या फिर आप लोग बिना फ्लेवर का भी बना सकते हैं। यहाँ पर मेज़रिंग कप से मैं ले रही हूँ एक कप मैदा। जितना चीनी लेना है उसका दुगना आप लोगों को मैदा इस्तेमाल करना है। और जो है मैदे के लिए आप लोग मैदे का भी आटे का भी कोई भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो है एक कप मैंने मैदा ले लिया है, उसके साथ डाल देती हूँ बेकिंग पाउडर। जो बेकिंग वाले चीज़ों में इस्तेमाल होता है यही वाला बेकिंग वाला पाउडर एक चम्मच, चाय के चम्मच से अगर आप लोग घर के माप के लेंगे तो आधा कप, आधा चम्मच। अब यहाँ पर बड़े चार चम्मच में मिल्क पाउडर डाल देती हूँ। नॉर्मल जो दस रुपये वाला पैकेट आता है उसको आप लोग डाल सकते हैं। मैदा जो है वज़न में 200 ग्राम है। तो इसको छान लिया, देख सकते हैं इसके अंदर थोड़ा बहुत जो गंदगी रहता है वो भी चला जाता है छानने से। सबसे पहले मैं स्पैचुला से इसको बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स करूँगी और उसके बाद जो है इसको मैं हाथों से मिक्स करूँगी। सबसे पहले स्पैचुला से थोड़ा सा जो लिक्विड फॉर्म है वो थोड़ा सा चला जाने तक इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ। कट एंड फोल्ड में आप लोग कैसे भी इसको मिक्स कर सकते हैं। तो अभी चलिए थोड़ा सा हाथों में मैं तेल लेती हूँ और तेल लेने के बाद फिर इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। आप लोग को थोड़ा सा हार्ड अगर लग रहा है तो थोड़ा सा आप लोग इस तरीके का इसको गूंदेंगे ना तो चीनी का पाउडर अंडा रहने की वजह से बिल्कुल ही सॉफ्ट और चिपचिपा हो जाता है।
तो इसको जो है सॉफ्ट और चिपचिपा ही चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं चाहिए। तो तेल को सिर्फ़ आप लोगों को गर्म चढ़ाना है और बिल्कुल भी गर्म नहीं करना है। तेल पे सिर्फ़ गैस को ऑन करना है और लो फ्लेम पे ही आप लोगों को इस केक को थोड़ा सा टाइम दे के फ्राई करना है। तो इस तरीके का गोल गोल बना लेना है। मैं जो है एक चम्मच की मदद से एक ही मेज़रमेंट का कर रही हूँ। तो जितना भी आ जाए मैं सब पहले जो है उतना मैं इसके अंदर डाल दूँगी। थोड़ा थोड़ा गैप रख के आप लोगों को ज़रूर डालना है क्योंकि केक थोड़ा सा जब होता है तो थोड़ा सा ये फूलता है तो इसकी वजह से थोड़ा थोड़ा गैप रख के मैं रखूँगी। वीडियो जो है आप मैंने थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है, नहीं तो ये बिल्कुल केक जो है स्लो स्लो गैस में ही पक रहा है। तो जब तक कि कलर नहीं चेंजिंग हो जाता तब तक आप लोगों को स्लो गैस में ही इसको पकाना है। तो एक तरफ़ से हो जाने के बाद ही आप लोगों को पलटना है, उसके पहले बिल्कुल आप लोगों को जो है इसको पलटना नहीं है। नहीं तो केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, केक जो है आप लोगों का बिल्कुल टूट जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो इतनी देर तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगर वीडियो अच्छा लगता हो ज़रूर लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं केक फूल के डबल हो चुका है और एक तरफ़ से बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। यकीन नहीं करेंगे, बच्चों से लेकर बड़े सभी को केक पसंद आएँगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही यूनिक सा केक का रेसिपी है। आप लोग ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो लगभग एक तरफ़ से हो जाने के बाद थोड़ा सा और भी आधा से एक मिनट तक लो फ्लेम पे ही पीछे की तरफ़ आप लोगों को पका लेना है। तो इसी तरीके का करते हुए जैसे कि पीछे की तरफ़ से थोड़ा थोड़ा जो है कलर आना स्टार्ट हो जाए, आप लोग को पहले लगेगा कि केक टूट जाएगा, बट केक बिल्कुल नहीं टूटेगा। आप लोग जो है लो फ्लेम पे पकाएँगे तो केक बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। तो चलिए एक एक करके सभी केक्स को जो है अभी निकाल लेते हैं तेल से और फिर जो है इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। आप लोग इसको स्टोर करके भी तीन से चार दिन तक रख सकते हैं। कितना खूबसूरत केक बन के तैयार हो चुका है, देख सकते हैं डबल बिल्कुल फुला है और अंदर से तोड़ेंगे तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। आप लोग टी टाइम स्नैक्स में चाय के साथ इसको ज़रूर ले, आप लोगों को उम्मीद है बहुत ज़्यादा पसंद आएँगी। केक की रेसिपी बना के मुझे ज़रूर कमेंट करना नहीं भूलिएगा, आप लोगों को कैसा लगा है केक। मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।